अधिकारी को कीचड़ पार कराने की तस्वीरे अधिकारी ने अपनी सफाई में कहा है कि वो खुद चल कर कीचड़ पार करना चाहते थे लेकिन उनके मना करने के बाब जूद लोगों ने उन्हें उठाए एर इंडिया के स्टाफ से मारपीट करने वाले शिवसेना सांसाद रवेंद्र गायकवाड ने कहा है कि वो माफी नहीं मांगेंगे वहीं एर इंडिया ने सांसाद का रिटर्न टिकेट कांसल कर दिया है एर इंडिया के साथ साल के कर्मचारी को स्टैंडल से पीटने वाले शिवसेना सांसाद को अपने के पर कोई मलाल नहीं है शिवसेना सांसाद ने कहा है कि वो माफी नहीं मांगेंगे रविंद्र गायकवाड ने दिले पुलिस को उन्हें गिरफतार करने की चुनाती दी है मही एर इंडिया और फेडरेशन आप इंडियन एरलाइन्स ने सविक्त बयान जारी किया है सांसद रविंद्र गायकवाड पर किसी भी एरलाइन में उडान पर बैन लगा दिया गया है रविंद्र गायकवाड कल सुबर AI 852 फ्लाइट से सुबर साड़े 9 बजे पूने से दिली पहुंचे थे गायकवाड के पास बिजनस क्लास का टिकेट था लेकिन उस फ्लाइट में बिजनस क्लास सीट नहीं थी दिली पहुंचने के बाद सभी यातरी फ्लाइट से उतर गए लेकिन गायकवाड नहीं उतरे गायकवाड को जब विमान से उतरने के लिए कहा गया तो वो गालिया देने लगे और मार पीट की एर इंडिया ने गायकवाड के खिलाफ दो अइपायार दर्ज कराई हैं एक में कर्मचारी की पिटाई कारों दूसरी में विमान को 40 मिनट तक रोकने का जिक्र पिशले साल जुलाई से इस साल फरवरी तक के बीच घडेलू उडानों में यात्रियों के हुरदंगी बरताफ की तिरपन घटनाए दच की गई है शिफसेना सांसत पर लोगसबा स्पीकर सुमित्रा महाजन ने कहा है कि मार पीट की घटना सदन के बाहर हुई है सभी पार्टियों ने भी शिफसेना सांसत के बरताब की आलुचना की शिफसेना सांसत की हरकत और अब अकड़ की चारों तरफ निंदा हो रही है कॉंग्रिस ने कहा है कि ऐसे सांसतों की वज़े से ही नेता बदनाम है NCP ने भी कहा है कि किसी तरह की कोई नर्मी नहीं बरती जानी चाहिए और सांसत पर कड़ी कारवाई होनी चाहिए NCP के आम मैं तो कहूं किसी भी इंसान ने अच्छा ही behavior करना एक मा के नाते तो मैं बच्चों को यही समझाती हुना कि आपका दुखरे के साथ व्यवार अच्छा होना चाहिए जो कुछ भी शुचना NCP ने Air India के फ्लाइट के पर किया इसी कारणों के वज़े से आम लोगों के बीच पॉलिटीशन लोगों के बारे में घुसा है और इसी के वज़े से पॉलिटीशन लोग बदनाम है Penal Offence के तहट कारवाई होनी चाहिए और उसके साथ साथ उन्ही के पार्टी जिस पार्टी को वो बिलॉंग करते है पे जो खानूनी प्रक्रिया है उसके तहत कारवाई हो रही है नहीं कह सकते हैं आगी कारण क्या था यह भी तो पता होना चाहिए क्या बदसलों कि उनके साथ हुई जो उनको इस तरह नहराजी विक्त करनी पड़ी मैं नहीं कह सकता हूं लेकिन तो भी मैं एंपी साथ मारपीड का शिकार हुए एर इंडिया के साथ साल के ड्यूटी मैनेजर सुकुमार का चश्मा भी तूट गया था 2014 में शिवसेना सांसदों ने महराश सदन में IRCTC केचिंग सर्विस के इंप्लॉई अर्शद जुबेर के मुँ में जबरन रोटी थूस दी थी शिकायत में मुख्या अरोपी राजन विचारे समेच जिन 11 सांसदों के नाम दिये थे उनमें रविंद्र गायकवार का नाम भी शामिल था रविंद्र गायकवार महराश चुके उस्मानाबाद से सांसद अर्शपक की बड़ी खबर आपको दे देते हैं बॉंबे हाई कोर्ट ने हर्ताल कर रहे रेजिडन्ट डॉक्टर्स को कल सुभा तक काम पर लोटने की चेताव नी दी है हाई कोर्ट ने कहा है कि अगर डॉक्टर्स कल सुभा तक काम पर नहीं लोटते हैं तो सरकार या BMC उनके खलाफ कारवाई कर सकती है डॉक्टर्स के असोसियेशन M.A.R.D. ने कोर्ट को ये भरोसा दिलाया है कि रेजिडेंट डॉक्टर्स कल सुभा आठ बजे तक काम पर लौट आएंगे M.A.R.D. ने हाई कोर्ट में एक हलफ नामा देकर खुद को हर्ताल से अलग कर दिया है वंबे हाई कोर्ट ने महराश एसोसियेशन ओफ रेजिडेंट डॉक्टर्स को हर्ताल खत्मना करने पर फटकार लगाई मुंबे हाई कोर्ट ने कल हुई सुनवाई में डॉक्टरों को बिना डरे काम पर लोटने के लिए कहा था महराश के मुखे मंत्रे देवेंद्री फटनविस ने कहा है कि लोगों को तकलीफ हो रही है और अब डॉक्टरों पर कारवाई करनी पड़ेगी पड़नविस ने कहा है कि डॉक्टरों पर हमला करने वालों और मरीजों का इलाज नहीं करने वालों में कोई फर्ट नहीं रह गया है BMC के वकील ने हाई कोर्ट में कहा है कि सायन अस्पताल में हर्ताल की वज़ह से 38 मरीजों की मौत हो गई मुंबई के सायन अस्पताल के दो डॉक्टरों को पीटा गया जबकि ठाने में भी एक डॉक्टर पर मरीज के रिष्टेदारों ने हमला किया 17 मार्च की रात को सायन के एक अस्पताल में डॉक्टर पर जानलेवा हमला हुआ था मरीज की मौत के बाद रिश्टेदारों ने डॉक्टर पर हमला कर दिया था 18 मार्च को और अंगाबाद के घाटी अस्पताल में भी डॉक्टर के साथ मार पीट की गई उत्तरप्रदेश के बुलंच शहर में मरीज की मौत के बाद परिवार वालों ने डॉक्टर के साथ मार पीट की डॉक्टरों पर हमले का सिलसला रुखने का नाम नहीं ले रहा उत्तरप्रदेश के बुलंज शेहर में हेरिटेज अस्पताल में महिला की ऑपरेशन के दौरान मौत हो गए गुसाए परिवार वालों ने जमकर हंगामा किया और अस्पताल के संचालत डॉक्टर संजीव यादव को पीटते हुए सड़क तक ले गए परिवार वालों ने डॉक्टर पर इलाज मिला परवाही का आरोब लगाया पुलिस ने आरोबी डॉक्टर को हिरासत में ले लिया है महिला को पत्री की शिकायत के बाद अस्पताल में भरती कराया गया ऑपरेशन के कुछ घंटे बाद ही महिला की मौत हो गई डॉक्टर ने सास की दिकत के चलते मौत होने का दावा किया पुलिस का कहना है कि जाँच में डॉक्टर की लापरवाही मिले पर कारवाई की जाएगी कोल ब्लॉक केस में कॉंग्रिस के पूर सांसर नवीन जिंदल के मुश्किले बढ़ गई है स्पेशल कोट ने सीबियाई की अतरिक चार्ट शीट को स्विकार कर दिया है अमर कॉंडा मुर्गदंगर कूल ब्लॉक आवंटन केस में सीबियाई की अतरिक चार्ट शीट में जिंदल की कंपनी के चार बड़े अधिकार्यों के नाम है CBI ने चार्ट शीट नवीन जिंदल की कमपनी के पूर सीय, सुरेश सिंगल के बयान और सिंगल की ओर से दिये गए सबूतों के आधार पर दाखिल की है आरोपो के मताबिक नवीन जिंदल की कमपनी को जिस वक्त कोल ब्लॉक का आपटन हुआ उस वक्त दसारी नारायन राफ कोईला राजमंत्री थे, आपटन के लिए जिंदल की कमपनी की तरफ से मूटी रिश्वत दी गए इनी आरोपो को लेकर CBI ने सप्लिमेंटरी शार्ट शीट दाखिल कर पांच नए आरोप्यू के नाम जोड़े हैं सुशील मारू, JSPL के पूर्वित निदेशक, सिधात माडरा, JSPL के पूर्व डिप्टी मैनेजर, आनंद गोयल, JSPL के पूर्व डिप्टी MD, राजीव अगरवाल, JSPL के पूर्व डिप्टी GM, BSN सूरिना रायन, स्टाफ फर्म के निदेशक कोट ने सभी पाचो आरोपियों को 10 अपरैल को कोट में पेश होने को कहा है दिल्ली में सभी सरकारी योजनाव से आम आद्मी हटाने के चुनावायोग के आदेश पर कारवाई शुरू हो गई चुनाव आयोग ने दिल्ली में 48 घंटे के अंदर सरकारी योजनाओं में होर्डिंग, डिस्प्ले, बैनर पर लिखे आम आदनी शब्द को हटाने का आदेश दिया था जिस पर कारवाई शिरू हो गई है दरसल बीजेपी नेता विजेंदर गुपता ने आपत्ती जताई थी कि दिली सरकार की कई योजनाओं के जरिये आम आदनी पार्टी का प्रचार किया जा रहा है विजेंद्र गुपता ने कहा था कि नगर निगम चुनाव के जलते आदर्श आचार साही तालागू है जिसका उलंगन हो रहा है गोरकपुर में नेताजी सुभाष चंदर पार्क पिछले दो दशक से कबजे का शिकार है अब सरकार बदलने के बाद लोगों को उमीद है कि इस जगह से कबजा हट जाएगा इस पार्कों निताजी सुभाष चंदर बोस की याद में बनाया गया था लेकिन आज यहां गौशाला बनी हुई है मंदिर बना हुआ है एक परिवार पिछले दो दशकों से इस पार्क पर काबिस है इतना है नहीं पार्क में दुकाने भी खोली गई है अब यूपी में सरकार बदलने और योगी आदितिनात के मुख्यमंत्री बनने के बाद लोगों को कबजा हटने की उमीद जगी है हला लोग करते हैं पुलिस जहां रती है वहाँ अगर कुछ अबैद है तो उनका होता है लेकिन यहां कुछ तो है इसलिए पुलिस हट गई यहां से नेताजी सुभाशनर बोस पार्क अब रामलाल अहिर भवन बन चुका है करीब एक एकड में बने इस पार्क में 1997 में नेताजी सुभाशनर बोस की मुर्ती लगवाई गई थी जला प्रशासन का कहना है कि मामला कोट में है इसलिए अभी कोई कारवाई नहीं हो सकती है इलाके के लोगों का कहना है कि कई बार पार्क से कब्जा हटाया भी गया लेकिन परिवार ने फिर इस जगह पर कब्जा कर लिया प्रधान मंत्री ने नोट बंदी के वक्त अपने भाशन में देश की जनता को 31 मार्श तक पुराने नोट बदलने की बात कही थी लेकिन फिलहाल RBI सिर्फ उन्हीं लोगों के नोट बदल रही है जो नोट बंदी के बग विदेश में थे या फिर NRI हैं नोट बदलवाने के लिए लोग दूर दूर से आ रहे हैं पर उन्हें निराश होना पड़ रहा है सपश तोर पर लिखा गया है कि यह फेसिलिटी जो है रेजिडेंट इंडियन के लिए है जो 9 नवंबर 2016 से 30 दिसंबर 2016 तक देश से बाहर थे या फिर NRI हैं यानि जो बाहर विदेश में रहते हैं NRI हैं उन्होंने सरकार को आदेश दिया है कि आप अगर इस पे अफिडेविट फाइल करें और आप यह एक्जामिन करें और देखें कि अगर आप कल को कोई कैटेगरीज बना सकते हैं कि किन किन लोगों से अभी भी पैसा लिया जा सकता प्रधार मंत्री ने 8 नवंबर को नोट बंदी की घोशना की थी या अश्वासन दिया था कि 30 मार्ज तक नोट बदलवाय जा सकेंगे RBI 30 दिसंबर 2016 के नोटिफिकेशन का हवाला दे कर सिर्फ NRI और उन लोग के नोट बदल रही है जो नोट बंदी के बग विदेश में थे अब लोगों ने RBI के फैसले के खिलाफ PIL के जरीए कोड कर रुक किया है